Dear students, इस मॉड्यूल में हम फाइलम सिलेंट्रेटा के अंदर Body wall और सेल्स nematocysts के बारे में डिस्कशन करेंगे। Cnidarians, another name of coelenterates, इनके अंदर डिप्लोब्लास्टिक टिश्यू लेवल की ऑर्गेनाइजेशन है। सेल्स जो हैं इन्होंने अपने आप को टिश्यूज़ के लेवल पे ऑर्गेनाइज किया हुआ है और हर एक सेल्स का अपना स्पेसिफिक फंक्शन भी डिटरमिन हो चुका है। ऑल सेल्स जो हैं they are normally derived from the embryological layers. Ectoderm, ectoderm से बनेगा outer layer of the body wall जिसको हम कहते हैं एपिडर्मिस, और जो इनर Body wall है इसको हम कहते हैं गैस्ट्रोडर्मिस। तो बेसिकली ये सेल्स क्या हुए, ये एनिमल्स क्या हुए, डिप्लोब्लास्टिक। अब गैस्ट्रोडर्मिस कहाँ से बनती है? Gastrodermis is derived from the endoderm. In cells से आप देखें outer body layer, epidermis, body wall, body wall के अंदर सर्कुलर मसल्स हैं और गैस्ट्रोडर्मिस इंटरनल लेयर, यहाँ पे जो मसल्स हैं वो लॉन्गिट्यूडनल मसल्स हैं। फिर मेसेंट्री की अपीयरेंस स्टार्ट हुई, रेडियल मस्कुलेचर की अपीयरेंस स्टार्ट हुई। अभी हमने ये भी कहा था कि सिलेंट्रेट्स के अंदर सेंसरी सेल्स जो हैं वो मौजूद हैं और यहाँ पर नर्व सेल्स की भी अपीयरेंस है। और एपिडर्मिस यानी आउटर सेल्स और इंटरनल सेल्स के दरमियान में जो लेयर है इसको हम कहेंगे mesoglea. Mesoglea is a jelly like structure. अब इसके अंदर गैस्ट्रोडर्मस के सेल्स ने अपने आप को डिफरेंट किस्म के सेल्स में डिफ्रेंशिएट किया और इनका फंक्शन क्या है? Protection, food gathering, coordination, movement, digestion और एब्जॉर्प्शन। और मेसोग्लिया के बारे में मैंने बताया कि ये जेली लाइक लेयर है जिसके अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के सेल्स जो हैं वो मौजूद होंगे और वो इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। जस्ट लाइक अडल्ट एनिमल्स आप देख लें, मीजोडर्मस है, उसका जो रोल है that role is also shared by this mesoglea. और जो one kind of important characteristics इस फाइलम का ये है कि यहाँ पे अपीयरेंस ऑफ मेसोग्लिया हुई, यानी अपीयरेंस ऑफ मीजोडर्मल स्टार्ट हो गई। एपिडर्मल सेल्स में cnidocytes, they produced nematocysts. Nematocysts जो हैं वो स्ट्रक्चर्स हैं जो कि एनिमल की ऑफेंस और डिफेंस में इन्वॉल्व हैं। Nematocyst fluid like inter intracellular capsule है that is having a coiled hollow tube.
यहाँ पे आप देखें क्नाइडोसिस्ट स्ट्रक्चर और नेमेटोसाइट डिस्चार्ज। अभी हमने कहा कि ये सेल्स जो हैं they are involved in body defence. Cnidocytes है, इसके अंदर ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, nematocysts है और ओपरकुलम जो है this is a body cavity. अब जब भी एनिमल्स जो हैं दे विल फील डेंजर, तो इनके अंदर ये ट्यूब लाइक nematocyst जो हैं they are coming out through this aperture operculum. Operculum will open and nematocyst will come out. Nematocyst के ऊपर एक ये tube like whip like structure है। This normally shows its beating and animal feels itself protected from the other enemies. So this is the cnidocyte structure and discharge of nematocysts. Nematocyst cells उसी वक्त डिस्चार्ज होते हैं when the animal is in danger.